आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम Tarun Grover है और आज की क्लास के अंदर हम बात करने वाले हैं subject verb agreement के प्रैक्टिस क्वेश्चंस के बारे में। और ये बात आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि प्रैक्टिस क्वेश्चंस को हम तभी टैकल कर सकते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम तभी सॉल्व कर सकते हैं जब हमने कॉन्सेप्ट वाली क्लास पढ़ ली हो। जो कॉन्सेप्ट मैंने subject verb agreement के पहले पढ़ा दी हैं, अगर आपने वो क्लासेस देखी हैं तभी आप इस क्लास को अटेंड कीजिए। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो पहले आप उस क्लास को देख लीजिए। उस क्लास के अलावा और भी जो english लैंग्वेज के जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी क्रूशियल चैप्टर्स होते हैं वो सारे चैप्टर्स मैंने पढ़ा रखे हैं, चाहे वो टेंस हो, नाउन्स हो, प्रोनाउंस हो, एडजेक्टिव्स हो। और आने वाली क्लासेस में भी मैं चैप्टर्स पढ़ाने वाला हूँ, जैसे जैसे कि प्रेपोजिशन हो गया, अगला चैप्टर मेरे ख्याल से वही आएगा। तो फिलहाल अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखे तो बेटा आप वो भी क्लासेस देख लेंगे, और सब्जेक्ट वर्ब वाली नहीं देखी है तो उसे भी देख लेंगे, उसके बाद ही इसी क्लास की प्रैक्टिस करें, ठीक है। चलिए खैर शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। तो जैसा कि हर प्रैक्टिस क्लास के अंदर हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, पहले आप स्लाइड देखिए, खुद से सॉल्व कीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको धीरे धीरे एक एक क्वेश्चन टैकल करवाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लीजिए और क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू कीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने इन्हें सॉल्व कर लिया होगा। आ जाइए सीखते हैं इन्हें। सबसे पहले क्वेश्चन की मैं बात करूं तो इसमें कहा है कि you as well as peon of this school has gone on the long holidays. अब आप लोग जानते हैं कि एज वेल एज से जो पहले वाला टर्म होता है वो मेन सब्जेक्ट होता है, क्योंकि बाद वाला तो इस प्रेपोजिशन फ्रेज का ऑब्जेक्ट होता है, बहुत अच्छे से जानते हैं, हाँ कि ना। तो एज वेल एज से जो पहले लिखे वाला वर्ड होता है वो हमारा मेन सब्जेक्ट होता है। अगर ये मेन सब्जेक्ट है तो ये प्लूरल है, आप लोग जानते हैं, और आगे फिर वर्ब भी कैसी आनी चाहिए, प्लूरल आनी चाहिए, यहाँ पे हैव आएगा, यस और नो। अगर यहाँ पे सिंगुलर लिखा होता तो यहाँ सिंगुलर वर्ब आती, तो प्लूरल लिखा हुआ है तो प्लूरल वर्ब आएगा। ये कॉन्सेप्ट मैंने अच्छे से समझाया था। वहीं दूसरी तरफ बात करें, horse and carriage are needed to carry a cart. आप लोग जानते हैं दो नाउन अगर एंड से जुड़े हों और वो पेयर में हो तो आप लोग जानते हैं घोड़ा और गाड़ी यहाँ पे पेयर में है, क्योंकि कार्ट को कैरी करने के लिए पीछे जो बोगी होती है उसको खींचने के लिए हॉर्स एंड कैरेज दोनों की ज़रूरत पड़ेगी, यस और नो। तो यहाँ पे ये पेयर में है। अगर ये पेयर में है तो आपको पता है दो नाउन जब पेयर में होते हैं तो उसे हम सिंगुलर की तरह कंसिडर करते हैं, और अगर सिंगुलर की तरह कंसिडर करते हैं तो आप लोग जानते हैं कि फिर वर्ब भी कैसी आनी चाहिए बच्चे, सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए। तो horse and carriage is needed to carry a cart, ठीक है। चलें चलिए थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। I were astonished at his department in the party. जो पार्टी में वो चला गया उसको देख के मैं अचंभित हो गया। तो बेसिकली I के साथ वर हम तब यूज करते थे जब हम अनरियल कंडीशन की बात करते थे। यहाँ किसी भी तरीके की कोई अनरियल कंडीशन नहीं है, तो आप लोग जानते हैं आई सब्जेक्ट है तो उसके साथ हम वॉज ही यूज करते हैं अगर पास्ट की बात हो रही है। इज वगैरह लिखा होता, आर लिखा होता तो एम यूज कर देते, यस और नो। चलें इसी के साथ आगे चलते हैं, अगली स्लाइड की तरफ मूव ऑन करते हैं। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए।
चलिए उम्मीद करता हूँ बच्चे आपने कर लिया होगा इसे। आ जाइए, each boy and girl were not willing to participate in the charity show. तो यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट आपको सिखा देता हूँ, ये मैंने कॉन्सेप्ट वाली क्लास में नहीं बताया था। क्या, अगर दो नाउन हमारे एंड से जुड़े हैं, अगर दो नाउन हमारे एंड से जुड़े हैं और दोनों में से पहले वाले के पहले अगर ईच लिखा हुआ है, या फिर दोनों के पहले क्यों ना लिखा होता, each boy and each girl क्यों ना लिखा होता, या फिर एक के पहले ईच या और एक के पहले एवरी लिखा होता, जैसे कि each boy and every girl, तो ये सारी चीज़ें सेम है। आप ईच बॉय एंड गर्ल बोलो, आप each boy and each girl बोलो, आप each boy and every girl बोलो, ये सब सेम है और ये सब के सब हमेशा हमेशा सिंगुलर होते हैं। और अगर ये सिंगुलर होते हैं बच्चे, आगे वर्ब भी कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। So you need was over here. I hope my point got clear. चलें, चलिए जी, more than one industry are, आपको पता है मोर देन वन के बाद सिंगुलर नाउन आता है और वर्ब भी कैसी आती है, सिंगुलर आती है, तो यहाँ पे इज आना चाहिए। चलें आगे, many an apples has become waste regarding their storage. तो आप लोगों को पता है मैनी के बाद वैसे तो प्लूरल आता है, लेकिन बीच में अगर आर्टिकल आ जाए तो आगे फिर सिंगुलर नाउन का यूज करते हैं, मैनी एन एप्पल होगा और आगे देखो वर्ब भी सिंगुलर है। ये पॉइंट मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया था, ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। हमने कहा no one have protested to this statement in the conference. तो no one, someone, anyone, somebody, nobody, anybody, याद करो ये मैंने प्रोनाउंस वाली क्लासेस में ही बता दिया था। ये सारे के सारे सब्जेक्ट सिंगुलर होते हैं, तो इसलिए इनके साथ सिंगुलर वर्ब आती है, हैज आएगा। क्या मेरा पॉइंट समझ में आया? डेफिनेटली आ रहा होगा। It were a point of dilemma for me during college life. आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि जो इट होता है ये एक इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट होता है और ये हमेशा हमेशा सिंगुलर होता है। इसके बाद जो वर्ब आती है बच्चे वो हमेशा हमेशा सिंगुलर आती है, ध्यान रखिएगा। It was a point of dilemma. Dilemma मतलब कंफ्यूजन को बोलते हैं, दुविधा को बोलते हैं, जिस सिचुएशन में आपको समझ नहीं आ रहा है कि ये चीज चूज करूं या वो चीज चूज करूं। क्लियर है? चलिए, the number of actors have started to take good amount regarding their hard work. याद करो मैंने कहा था अ नंबर ऑफ के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल आता है, वर्ब भी प्लूरल आती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ द नंबर ऑफ लिखा हो तो नाउन प्रोनाउन तो प्लूरल आता है, लेकिन वर्ब याद करो मैंने कहा था सिंगुलर आती है। ग्रुप का सेंस देता था, कुछ याद आ रहा है आपको? उम्मीद करता हूं कि याद आ रहा होगा। इसी के साथ आगे चलते हैं, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। चलिए उम्मीद करता हूं आपने कर लिया होगा। Each of the person has shown his interest in this investment plan. तो याद करो each of, either of, neither of, इनके बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल होता था, वर्ब सिंगुलर होती थी, लेकिन यहाँ तो सिंगुलर है तो प्लूरल करेंगे। बहुत सारे पर्सन्स में से ईच की बात हो रही है तो each of the persons has shown his interest. Clear है? क्योंकि मेन सब्जेक्ट यही है इसलिए सिंगुलर है, इसलिए प्रोनाउन भी देखिएगा आप सिंगुलर है, हाँ कि ना। चले आगे, a few of computers has been repaired on the urgent basis. A few एक ऐसी टर्म होती है जिसके बाद हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है, तो वर्ब भी कैसी आएगी, प्लूरल आएगी, ध्यान रखिएगा।
लिटिल एक ऐसी टर्म होती है जिसके बाद अनकाउंटेबल नाउन आता है। मैं बता देता हूँ आपको, एक होता है फ्यू, एक होता है लिटिल, एक होता है फ्यू, एक होता है लिटिल। जो फ्यू होता है ये अपने बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन को लेता है, और जो लिटिल होता है ये अपने बाद अनकाउंटेबल नाउन को लेता है। फ्यू अपने बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन को लेता है तो बच्चे वर्ब भी कैसी आएगी, प्लूरल, प्लूरल वर्ब आएगी। और अगर अनकाउंटेबल लेता है तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। यस और नो, क्लियर है, ध्यान रखिएगा। इसलिए फ्यू के बाद हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन और वर्ब कैसी, प्लूरल, सॉरी हैव आना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। चले आगे। You and I am enjoying this educational conference with friends. You and I है, देखो दो नाउन या प्रोनाउन एंड से जुड़े हैं। जब एंड से जुड़ते हैं तो एक और एक मिलके दो बन गए, मतलब प्लूरल बन गया। प्लूरल बन गया तो मतलब यहाँ पे आई के अकॉर्डिंग नहीं, इन दोनों के अकॉर्डिंग आना चाहिए और वो आर आना चाहिए, यू एंड आई। लेकिन यही दूसरी तरफ अगर ऐसा होता you as well as I, तो फिर यहाँ पे अभी भी हम आर करते क्योंकि मेन सब्जेक्ट ये हो जाता और इसके अकॉर्डिंग आर ही आता, यू के साथ एम तो आता नहीं है। लेकिन अगर आई यहाँ पे होता और बीच में एज वेल एज होता और इधर यू होता, तब हम एम ही लिखा रहने देते, तब कोई दिक्कत नहीं थी, तब वो एकदम सही था। लेकिन वहां एज वेल एज नहीं है, एंड लिखा हुआ, तो दो नाउन जब एंड से जुड़ते हैं तो प्लूरल होते हैं, तो बच्चे वर्ब भी कैसी आएगी, प्लूरल आनी चाहिए। ये बात आप बहुत अच्छे से जानते हैं। चलिए, उम्मीद करता हूं कि आपने इन्हें सॉल्व कर लिया होगा। आज ये टैकल करने की कोशिश करते हैं। Fifty thousand rupees have been invested on this budget. एक न्यू कॉन्सेप्ट है, मैं सिखा देता हूं आपको। कभी भी फिक्स्ड अमाउंट दिया हो, क्या दिया हो, फिक्स्ड अमाउंट, या फिर फिक्स्ड टाइम दिया हो, या फिर फिक्स्ड डिस्टेंस दिया हो, ध्यान रखिएगा फिक्स्ड अमाउंट हो, फिक्स्ड टाइम हो, फिक्स्ड डिस्टेंस हो, ये हमेशा सिंगुलर होते हैं, अपने बाद वर्ब भी सिंगुलर लेते हैं। इनके अंदर यहाँ पे आप हैज लगाएंगे। Fifty thousand rupees has been invested. ये मत सोचिएगा पचास हजार रुपए हैं तो प्लूरल बन गया, प्लूरल बन गया तो लगा दो भैया है, अब ऐसे नहीं करना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जैसे मैंने कहा sixteen kilometres are a great distance या is a great distance, of course is a great distance, yes और नो। ट्वेल्व मंथ्स हैज पास्ड या have passed, of course has passed. तो बेसिकली जब आप fixed amount, fixed time, fixed distance की बात करेंगे तो आप उसे सिंगुलर कंसिडर करेंगे। हालांकि इसके अंदर भी एक्सेप्शन होता है, लेकिन इतनी इंट्रिकेसी आपने जाननी नहीं है, आपके लिए इतना मोर देन सफिशियंट है, ठीक है। वैसा क्वेश्चन देखा नहीं किया पिछले दस पंद्रह साल में, तो जानने की आपको ज़रूरत नहीं है जो इसके एक्सेप्शन से आता है। खाम खामे ग्रामर की नॉलेज को फिर और कॉम्प्लिकेट करना ही है, ठीक है। उतना ही जानिए जितना आपसे डाइजेस्ट हो, जितना आपका एग्जामिनेशन ओरिएंटेड कंटेंट है, यस और नो। चले आगे। पढ़ाने को तो भैया मैं कुछ भी पढ़ा दूं आपके लिए, है ना, आप उसी को ही पढ़ लेंगे, लेकिन चीज़ों को थोड़ा सा, है ना, एग्जाम ओरिएंटेड रखें। Neither he nor they is making any strategy for the company. तो आप लोग जानते हैं नाइदर के साथ अगर सब्जेक्ट है और नोर के साथ एक सब्जेक्ट है तो जो नियरेस्ट सब्जेक्ट होता है वो मेन सब्जेक्ट होता है। तो बच्चे इसके साथ आप आर लगाएंगे क्योंकि ये प्लूरल है।
Neither he nor they are making any strategy for the company. अब देखो ये वही वाला आ गया, ईच पेन एंड पेंसिल आ गया ना, तो आगे इज आना चाहिए। आप लोग जानते हैं कि दो नाउन आपके एंड से जुड़े हैं, चाहे पहले वाले के पहले ईच हो या दोनों के पहले ईच हो या एक के पहले ईच हो और एक के पहले एवरी हो, हमेशा सिंगुलर, हमेशा सिंगुलर। उम्मीद करता हूं मेरी बातें आप लोगों को समझ में आ रही होंगी। चलिए इसी के साथ आगे चलते हैं, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। उम्मीद करता हूं कि अच्छे से सॉल्व कर लिया होगा, नया कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिल रहे होंगे। The boys each has understood, याद करो मैंने कहा था कि ईच जो होता है बेसिकली अपने साथ हमेशा प्लूरल सिंगुलर वर्ब लेता है, हमेशा, याद है। लेकिन मैंने कहा था इकलौता ऐसा केस होता है जब ईच से पहले प्लूरल नाउन आता है, उसके बाद ईच आता है, तो उसके बाद हम प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं। अगर यहाँ ऐसा होता ईच बॉय हैज लिखते, ईच बॉय हैज अंडरस्टूड बोलते, हाँ कि ना, लेकिन द बॉयज ईच बोला हुआ है, तो मैंने कहा था इस केस में आगे प्लूरल वर्ब लगाते हैं। ईच का इकलौता एक्सेप्शन यही है जो अपने बाद प्लूरल वर्ब लेता है। जैसे मैनी का इकलौता एक्सेप्शन वो वाला था जो मैनी के बाद आर्टिकल आता था और सिंगुलर वर्ब आती थी, याद करो। ऐसी ईच का भी एक्सेप्शन बताया था मैंने, कहा था एग्जामिनेशन में जनरली यही चीजें पूछी जाती हैं जो बिल्कुल डिफरेंट होती हैं, जो यूनिक होती हैं, जो स्टूडेंट्स ने अक्सर नहीं देखी होती है। बातें समझ में आ रही होंगी। चलिए बेटा इसी के साथ आगे चलते हैं। उसने कहा gold and silver is precious metals amongst all in terms of market value. तो gold and silver is precious metals नहीं होगा क्योंकि दो अलग अलग है ना, ये गोल्ड सिल्वर पेयर में तो नहीं हो सकते ना, तो आर आना चाहिए। और आगे देखो मेटल्स भी लिखा हुआ है। चलें तो यू एंड आई है तो दो है तो प्लूरल बन गया। You and I are intimate मतलब क्लोज फ्रेंड्स है from the now, from now आना चाहिए, नहीं फ्रॉम द नाउ आएगा, प्रेपोजिशन है तो उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। And our relationship will be continued in the forthcoming time as well, बिल्कुल। चलिए इसी के साथ आगे चलते हैं, क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए फटाफट। खैर आपने सॉल्व कर लिया होगा। मैंने कहा था कि नथिंग बट लिखा हो, एनीथिंग बट लिखा हो, इनके बाद कैसा भी नाउन आ जाए वर्ब सिंगुलर आती है। रीजन उसके पीछे ये है क्योंकि जो बट होता है यहाँ प्रेपोजिशन होता है, सिवाय का सेंस देता है, इसके बाद ऑब्जेक्ट आते हैं, ये बची वर्ब, उसको सब्जेक्ट चाहिए, ये रहा सब्जेक्ट। नथिंग एनीथिंग समथिंग ये सब के सब सिंगुलर होते हैं। तो बच्चे वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी, बोलो हाँ, अरे बोलो ना हाँ, हैज लगाएंगे, ठीक है। चलिए everybody should sustain their ethical values गलत है, एवरीबडी समबडी के लिए ही वाले प्रोनाउन आते हैं तो यहाँ पे हिज आना चाहिए, एवरीबडी शुड सस्टेन। और शुड के बाद तो मॉडल वर्ब के बाद तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रहती है, तो वहां कोई दिक्कत नहीं है, वो एकदम सही लिखा हुआ है, हाँ कि ना। चलें चलो जी, the statistics of Amit noun वाला क्वेश्चन आ गया है, तो याद करो सब्जेक्ट के नाम के पहले अगर दा लिखा हो या फिर पॉसेसिव एडजेक्टिव लिखा हो, वैसे तो सब्जेक्ट के नाम दिखते प्लूरल हैं, होते सिंगुलर हैं। स्टैटिस्टिक्स इज ही होता है, कभी आर नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स के पहले दा है, तो मतलब ये सब्जेक्ट का काम नहीं कर रहा, ये स्टैटिस्टिक्स के कॉन्सेप्ट्स हैं। अगर ये कॉन्सेप्ट है दैट मीन्स ये प्लूरल है। प्लूरल है तो बेटा वर्ब भी आगे कैसी आएगी, प्लूरल आएगी, क्योंकि ये इज वाली वर्ब का सब्जेक्ट अमित नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि ऑफ प्रेपोजिशन था, उसके बाद ऑब्जेक्टिव केस आते हैं, तो अमित ऑब्जेक्ट था। वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए होती है और वो द स्टैटिस्टिक्स था और वो प्लूरल था, इसलिए आर लगाया। समझ में आया क्या? चले आगे। चलिए, बड़े प्यारे बच्चे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चंस को फटाफट देखिए और फटाफट सॉल्व कीजिए। To exceed and to deny is to isolate aspects of human department in social life. हाँ जी, बताइए मुझे। Studying और playing have been the imperative part of rituals. One of the social activity has been resisted due to the opposition of folk from all walks of life. हाँ जी, चलिए खैर जानते हैं यहाँ पे टू एक्सीड और टू डिनाई। वैसे हमने ये चीज पढ़ी नहीं है, लेकिन मैं आपको पढ़ा देता हूँ क्या कि जब कभी भी दो इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव क्या होते हैं, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को हम इन्फिनेटिव कहते हैं, ठीक है। जैसे दो इन्फिनेटिव अगर एंड से जुड़े हैं तो वो प्लूरल कंसिडर होते हैं। अगर एक इन्फिनेटिव है, जैसे मैंने कहा to walk, to walk, to plus verb की first form, to walk is a good exercise, is लगाया ना, to walk is a good exercise. फिर मैंने कहा कि कुछ ऐसा बोल दिया to walk and to run, and लगाया, अब दो इन्फिनेटिव एंड से जोड़ दिए तो ये प्लूरल बन गया, अब आगे आर आएगा। तो मैं वही बताना चाह रहा हूँ, इन्फिनेटिव सिंगुलर होता है, ठीक है। इसके बाद जो वर्ब आती है सिंगुलर आती है, लेकिन वही दो इन्फिनेटिव एंड से जुड़ जाए, जैसे यहाँ हुआ हुआ है, खाली टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होता है, सब्जेक्ट भी बन सकता है, ये आगे वर्ब सिंगुलर लेता, लेकिन यहाँ दो इन्फिनेटिव में एंड से जुड़े हैं तो ये दो सब्जेक्ट एक तरीके से एंड से जुड़े हैं, दो सब्जेक्ट एंड से जुड़े हैं तो प्लूरल बन गया, प्लूरल बन गया तो वर्ब कैसी आनी चाहिए, प्लूरल आनी चाहिए। और आगे देखो टू आइसोलेट एस्पेक्ट्स भी बोला है, हाँ कि ना। ऐसे ही सेम ये आईएनजी वाली फॉर्म होती है, इसे हम जेरेंड कहते हैं, आगे चल के हम पढ़ेंगे। ये भी बेसिकली सिंगुलर होती है। जैसे मैंने कहा smoking is injurious to health, walking is good for health, लेकिन वही मैं बोलूं वॉकिंग एंड रनिंग तो आप आर कर देंगे। अगर दो जेरेंड आपके, जेरेंड मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी कभी कभी सब्जेक्ट बनती है, जैसे smoking is injurious to health, smoking subject है, walking is a good exercise, walking subject है, इनको जेरेंड बोलते हैं, ये आगे चल के हम पढ़ेंगे। सिंगल जेरेंड हो तो सिंगुलर वर्ब आती है, दो जेरेंड एंड से जुड़े हों तो प्लूरल वर्ब आती है। लेकिन ध्यान से देखिए यहाँ पे दो जेरेंड तो हैं लेकिन बीच में एंड नहीं है, और है। और आपको बताया था either or, neither nor, not only but also और और के बाद वाला जो सब्जेक्ट होता है वो नियरेस्ट सब्जेक्ट होता है और वो मेन सब्जेक्ट होता है, वर्ब उसके अकॉर्डिंग आती है। और सिंगल जेरेंड लिखा है तो फिर वर्ब कैसी आएगी बेटा, हैज आएगी। समझ में आया? थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था ये, दोबारा समझिए। सिंगल जो भी जेरेंड होगा, smoking is injurious to health, walking is good for health, हाँ कि ना।
ठीक है, सिंगुलर है। मैंने बोला वॉकिंग एंड रनिंग, अब ये प्लूरल है, हाँ कि ना। लेकिन मैंने बोला वॉकिंग और रनिंग, और आया ना, तो याद करो और आ जाने से नाइदर नोर आइदर और वाला कॉन्सेप्ट भी ऐड हो गया। उसमें जो लास्ट वाला नियरेस्ट सब्जेक्ट होता है वो मेन सब्जेक्ट होता है, तो वर्ब उसके अकॉर्डिंग आती है। अब आप हैज करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैंने कहा यू एंड आई, तो ये प्लूरल आगे आर लगाओगे ना, लेकिन मैं बोलूं यू और आई, तो अब, आ, अब आप आई के अकॉर्डिंग लगाओगे ना, I am, इसलिए स्टडिंग और प्लेइंग लिखा हुआ है, तो जो लास्ट वाला है उसके अकॉर्डिंग लगाएंगे। अगर यहाँ एंड लिखा होता बीच में तो फिर हैव सही था, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। क्लियर है, लेकिन वो लिखा नहीं हुआ। खैर उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। One of the social activity, one of के बाद बेटा नाउन प्रोनाउन प्लूरल आता है, एक्टिविटीज आना चाहिए और आगे वर्ब सिंगुलर आती है। One of the social activities has been resisted due to the opposition of folk from the all walks of life. चलिए फटाफट करेंगे इन सारे क्वेश्चंस को, और आप बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं और सारे कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, अच्छे से इनको प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो मुझे अच्छा लगता है। बच्चे कमेंट्स करके बताते हैं कि वो नई नई चीज़ें सीख रहे हैं, तो अच्छा फील होता है कि हम लोग जो एफर्ट्स लगा रहे हैं आप लोग उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं, एटलीस्ट आपकी लाइफ में थोड़ा बहुत भी हम कंट्रीब्यूशन कर पा रहे हैं, है ना। चलिए तो ट्वेंटी फिफ्थ की बात करते हैं। मैनी के बाद आर्टिकल आए, नाउन प्रोनाउन सिंगुलर होता है, वर्ब भी सिंगुलर होता है, ये तो सही लग रहा है, कुछ गलती है? हाँ गलती है। यहाँ पे एक स्ट्रक्चर तो सही है कि मैनी के बाद अगर आर्टिकल आ जाए तो noun pronoun singular verb singular, लेकिन यहाँ आर्टिकल गलत है, ए नहीं एन आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि बोलो ऑब्जेक्शन, बोलो ऑब्जेक्शन, ओ बोला है ना, ओ, तो आपको पता है जब वोवेल साउंड हम यूज करते हैं किसी वर्ड की, ये ए एन जो होता है ये साउंड के अकॉर्डिंग जाता है, ठीक है, जानते हैं ना आप लोग, आर्टिकल्स में पढ़ेंगे। जो वोवेल साउंड होती है वो अपने लिए एन लेता है, और जो कॉन्सोनेंट साउंड होती है जिसे व्यंजन कहते हैं साउंड, वो अपने लिए ए लेता है। स्वर वाली साउंड के लिए एन, व्यंजन वाली साउंड के लिए ए। तो आपने बोला ऑब्जेक्शन, बोलना ओ, ओ ऑब्जेक्शन, ओ आया, वोवेल साउंड है तो बेटा एन आना चाहिए, इसलिए एन लगाया। हाँ कि ना, वर्ड पे नहीं जाएंगे, वर्ड की साउंड पे जाएंगे। जैसे मैंने बोला यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी, अब ध्यान से देखोगे तो यू तो वैसे वोवेल है, लेकिन साउंड वोवेल नहीं है ना, यू य वाली साउंड है, य मतलब कॉन्सोनेंट साउंड है, तो अ यूनिवर्सिटी होता है, एन यूनिवर्सिटी नहीं होता। तो भाई साउंड के बेसिस पे जाना है हमने ए और एन के लिए, ठीक है, एन आएगा यहाँ पे। The principal and the chairman of the committee has denied to accept. अरे ये क्या बात बनी, आपको पता है कि दो नाउन अगर एंड से जुड़े हैं और दोनों के पहले आर्टिकल हैं तो वो दो अलग अलग पर्सन्स हैं, अलग अलग पर्सन्स है तो आगे फिर वर्ब भी कैसी आनी चाहिए, प्लूरल आनी चाहिए, हैव आएगा, क्योंकि ऑफ तो प्रेपोजिशन और कमिटी उसका ऑब्जेक्ट है, तो यही मेन सब्जेक्ट बनेंगे दोनों। अगर द प्रिंसिपल होता, चेयरमैन के पहले दा नहीं होता तो फिर हैज सही होता।
50 मीटर्स आ गया, याद करो fixed amount, fixed distance, fixed time, ये सारी जितनी भी चीजें होती हैं ये सब के सब आपके सिंगुलर होते हैं। 50 meters is not a great height and can be accessed easily by the determination. चले चलो जी, आओ वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चंस को सॉल्व करो, करो करो फटाफट करो। Issues in addition to new topics of debate was put on the table for informative solution. तो in addition to, as well as, together with, along with, including, besides, excepts, इनके पहले वाला मेन सब्जेक्ट होता है, प्लूरल है तो आगे भी वर आना चाहिए। और इन एडिशन टू में वैसे भी टू प्रेपोजिशन है तो उसके बाद ऑब्जेक्ट मिलेंगे, हाँ कि ना, ये भी प्रेपोजिशन तो ये भी ऑब्जेक्ट होगा, यही सब्जेक्ट बनेगा, लेकिन इन एडिशन टू एक प्रेपोजिशन फ्रेज है, ठीक है, तो ये मेन सब्जेक्ट है। मोर देन वन के बाद सिंगुलर नाउन और वर्ब भी सिंगुलर आती है, तो more than one coffee shop was close that day due to strike by the union, ठीक है। चले, some money, money, some, most, half, plenty of, lot of के बाद जैसा नाउन वैसी वर्ब, तो मनी अनकाउंटेबल नाउन है तो वर्ब भी कैसी रहेगी, सिंगुलर रहेगी, आप लोग जानते हैं। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं, पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इसे कर लिया होगा। आ जाइए सीखने की कोशिश करते हैं। Staff members accompanied by members of delegation has taken part in this charitable activity for the well-being of employees. तो आप लोग जानते हैं accompanied by, headed by, ये वही वाला कॉन्सेप्ट बार बार रिपीट हो रहा है, as well as, together with, along with। तो इसके पहले वाला जो वर्ड होता है वो मेन सब्जेक्ट होता है, तो जो वर्ब आती है वो भी इसी के अकॉर्डिंग आती है, तो आगे हैज नहीं आगे हैव आना चाहिए। तो स्टाफ मेंबर्स प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए वर्ब भी कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। It is noticed that the elite class have no soft corner for the downtrodden. Elite class मतलब जो थोड़े बड़े परिवार के जो लोग होते हैं, थोड़ी सोफिस्टिकेटेड जो फैमिलीज होती हैं उनको बोलते हैं। खाली द एलीट लिखा होता तो वो प्लूरल होता, जैसे the rich, the poor, the old, noun में पढ़ाया था कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे द एलीट क्लास है तो ये कलेक्टिव नाउन की तरह काउंट होता है, जैसे the middle class, the poor class, the elite class. Collective noun जो होता है वो ग्रुप में जनरली सेंस देता है, आप लोग जानते हैं, तो इसलिए वर्ब भी कैसी आनी चाहिए, सिंगुलर। लेकिन वहीं दूसरी तरफ देखो द डाउन ट्रोडन लिखा हुआ है, डाउन ट्रोडन पुअर का दूसरा नाम है, पुअर ना लिख के डाउन ट्रोडन लिखा हुआ है और उसके पहले दा लिखा हुआ है, तो दा पुअर अपने आप में प्लूरल टर्म होती थी, पढ़ाया था ना आपको मैंने नाउन्स में, तो ऐसे ही दा डाउन ट्रोडन भी अपने आप में क्या है, प्लूरल टर्म है, इसलिए देखो आगे आर आया हुआ है क्योंकि हु इसको रिलेट कर रहा है ना, वो क्लास आया हुआ है इसलिए वो कलेक्टिवली काउंट हो गया, क्लास ना होता तो इतना होता तो ये भी प्लूरल होता।
समझ में आया पॉइंट? तो it is notice that the elite class has no soft corner for the downtrodden. जो अमीर लोग होते हैं वो गरीब लोगों के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं होता, जो कि रियल विक्टिम्स होते हैं प्रेजेंट सोशल सेटअप के। अभी जो सामाजिक स्थितियां जो बनी हुई हैं उसके रियल विक्टिम होते हैं गरीब लोग, और अमीर लोग, अमीर लोगों के दिल में उनके प्रति कोई भी सॉफ्ट कॉर्नर नहीं होता। वो ऐसे बोलने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। The publisher says that there is many important details. तो मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि जो देयर वर्ड होता है ना, ये भी इंट्रोड्यूस करने के लिए यूज होता है, लेकिन इसके बाद जो वर्ब आती है वो उसके बाद वाले वर्ड पर डिपेंड होती है। जैसे मैंने कहा देयर इज अ बॉय, वो अ बॉय है तभी इज आया है, लेकिन मैं बोलूँ two boys, there are two boys, तो टू बॉयज है इसलिए आर आया। तो देयर के बाद जो वर्ब आती है उसके बाद वाले वर्ड पे डिपेंड होती है। तो मैनी इंपॉर्टेंट डिटेल्स लिखा हुआ है, तो मतलब प्लूरल टर्म है, तो इसलिए वर्ब भी कैसी आनी चाहिए, प्लूरल आनी चाहिए। क्लियर है? चलें, चलिए आज ये इन क्वेश्चंस को देखते हैं। तो मैं बार बार नहीं बोल रहा हूँ बच्चे कि आप सॉल्व कर लीजिएगा, तो नेक्स्ट स्लाइड आते ही पॉज करके सॉल्व कीजिए, फिर मैं डायरेक्ट समझाता रहूंगा, ठीक है। तो neither of the two candidates, आप लोग जानते हैं आइदर ऑफ नाइदर ऑफ के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल आता है, वर्ब सिंगुलर आती है, वो आना चाहिए। इट, देखो इट से अगर सेंटेंस की शुरुआत होती है तो वर्ब हमेशा सिंगुलर। यहाँ पे हु क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है क्योंकि एंड में क्वेश्चन मार्क नहीं है, तो डेफिनेटली अपने पहले आने वाले नाउन या प्रोनाउन को रिलेट कर रहा है। यहाँ आई को रिलेट कर रहा है, मतलब हु का अस्तित्व कुछ नहीं है, हु का मीनिंग कुछ नहीं है, हु और आई एक ही चीज है। अगर हु और आई एक ही चीज है तो आगे फिर प्लूरल वर्ब आना चाहिए ना, क्योंकि आई के साथ हैज नहीं आता, आई के साथ हैव आएगा प्लूरल में। अगर यहाँ पे आर इज लिखा होता तो एम कर देते। जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे एक सेंटेंस बोलता हूँ, मैंने कहा कि it is I who is responsible, it is I who is responsible. तो आप लोग जानते हैं बहुत बेसिक सेंटेंस है, हु रिलेट कर रहा है किसको, आई को। इट तो अपने बाद हमेशा सिंगुलर लेता है, कुछ भी लिखा हो। हु रिलेट कर रहा है आई को, तो आगे जो वर्ब आएगी वो आई के अकॉर्डिंग आएगी ना, तो it is I who am responsible होता है। ऐसे it is I who have, ये ए गलत आ रहा है, ये ए नहीं आएगा, who have always helped you in times of need. बात समझ में आया? अच्छी बात, पक्की बात, अच्छी बात कह रहा हूँ, पक्की बात है, क्लियर। अच्छी बात कैसे, वैसे मेरे माइंड में ये टर्म आया, अपने आप ही आया, कोई बात नहीं, चलो। तो पॉइंट समझ में आ गया ना, अच्छी बात है, पॉइंट समझ में आ गया था, चलो बड़े ही प्यारे हैं। इट इज आई हु हैव, ठीक है जी, who have always helped you in times of need, वो मैं था जिसने मदद की। Neither of the two brothers is आना चाहिए, is guilty in this case. चलिए जी आइए, ये भी देखो बहुत आसान है, मैंने कहा था कि नॉट ओनली के बाद एक सब्जेक्ट हो, बट ऑल्सो के बाद एक सब्जेक्ट हो, तो जो उसके बाद वाला सब्जेक्ट होता है वो नियरेस्ट सब्जेक्ट होता है, वही मेन सब्जेक्ट है, उसी के अकॉर्डिंग वर्ब आएगी, वर आना चाहिए। अभी हमने बात की थी fix time, fix distance, fix amount, ये सब के सब कलेक्टिवली यूज होंगे, ये सिंगुलर होते हैं, तो इसलिए हैज आना चाहिए। Twelve months has passed since I came here but he has not seen me even once. One of के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल आता है बच्चे, वर्ब सिंगुलर आती है, तो लिव नहीं लिव्स होना चाहिए। One of my relatives lives in America where he is doing a prosperous business. Clear है? बिजनेस से मुझे वो मीम याद आ गया, वो एक छोटे बच्चे वाला मीम है, मतलब वो छोटा बच्चा नहीं है, वो अफ्रीकन है, पता नहीं नाइजीरियन है, पॉ पी पता नहीं क्या नाम है उसका, मेरे माइंड से अब स्किप हो रहा है। उसका एक मीम हो, कहते हैं this is business that this is business. सुना है आपने? चलो अगर नहीं सुना तो यूट्यूब पे एक बार सर्च करना है, ऐसे लिख के दिस इज बिजनेस और मीम लिखना आगे, ठीक है। हाँ, बहुत फनी कैरेक्टर है वो, उसके बहुत सारे मीम्स हैं। इंडियंस लोग उसको बहुत पसंद करते हैं, मेरे ख्याल से नाइजीरियन आई गेस वो। उसके अलावा एक और है, बड़ा पॉपुलर है, बहुत ज़बरदस्त है, एक्सप्रेशंस बहुत खतरनाक है इन लोगों के, और एक्सप्रेशंस ही सब कुछ होते हैं एक्टिंग में, कॉमेडी में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक्सप्रेशन होती है, क्योंकि शब्दों के साथ खेलना तो बहुत लोग जानते हैं, लेकिन एक्सप्रेशंस के साथ खेलना हर किसी के बस की बात नहीं होती। ये अपने आप में एक बहुत अद्भुत कला है, ठीक है। और इस कला में वही वाली बात, थोड़ी सी एफिशिएंसी और प्रोफिशिएंसी आना मेहनत लगती है, एक्सप्रेशन के ऊपर भी थोड़े कमांड बनानी पड़ती है। हर कोई वो नहीं होता, इनबॉर्न टैलेंट नहीं होता है ये कि एक्टिंग, डांसिंग या फिर एक्सप्रेशन अच्छे देने। ये टिकटॉक पे जो डांस करते हैं, तेरी प्यारी प्यारी दो अखियाँ, तो ये आपको क्या लग रहा है कि ये मतलब कोई छोटा मोटा टैलेंट है? ये बहुत बड़ा टैलेंट है। एक्सप्रेशन देना अपने आप में ही बहुत बड़ा टैलेंट है। जो किसी चीज़ को बहुत डीपली फील करता है, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा इमोशंस होते हैं ना, वही बहुत बढ़िया एक्सप्रेशन दे पाता है, हर कोई नहीं दे पाता। उस पर्टिकुलर गाने को बिल्कुल अपने मतलब दिल में समा लेना, उसके शब्दों को पूरी तरीके से अपने होठों पे बसा लेना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो मैं तो टिकटॉक वालों का टैलेंट मानता हूँ, ऐसी बात नहीं है। <laughs> हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि मैं टिकटॉक लाओ मटकाओ सबको, ऐसा नहीं कह रहा, मैं एक बता रहा हूँ कि, है ना। अब आप मेरे ऊपर मत चढ़ जाना कि सर टिकटॉक वाले आपको टैलेंट लगते हैं, वाह सर वाह, बाकी जो स्ट्रगल कर रहे हैं ये इनका कोई टैलेंट नहीं है। अरे मैं बता रहा हूँ, हर चीज़ का पॉजिटिव साइड भी बता रहा हूँ कि एक वो भी एक अपने आप में है। <laughs> और अब आप सोचते हो कि मैं टिकटॉक पे वीडियोस बनाता हूँ, ऐसा नहीं है, ठीक है। मैंने आज तक इंस्टॉल भी नहीं किया है, जस्ट एक ओपिनियन दे रहा हूँ। हालांकि मुझे टाइम वेस्ट लगता है वो, ठीक है, नहीं होना चाहिए ऐसा। लोग ज़िंदगी में कुछ अच्छा करें भैया, ज़िंदगी मिली है। यूथ जो है अपना जवानी जो है बर्बाद कर रहा है टिकटॉक के चक्कर में और इंस्टाग्राम रील्स के चक्कर में, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये चीज़ें बच्चों को इन चीज़ों से थोड़ा दूर रहना चाहिए, मेरी ये सलाह है। लेकिन मैं फिर भी एक नेगेटिव चीज़ में भी एक पॉजिटिव चीज़ ढूंढ रहा था, क्योंकि मेरी आदत है थोड़ी सी ब्राइट साइड को देखने की। खैर ठीक है, चलो जितनी भी बातें कही उसका किसी भी जीवित या मृत इंसान से कोई संबंध नहीं है, संबंध पाया जाता है तो मात्र संयोग होगा। Mister John with his wife and children. अब आप लोग जानते हैं कि विद जो वर्ड है ना बच्चे, विद, इसके बाद कभी भी सब्जेक्ट नहीं हो सकता, इसके पहले ही होगा, जैसे together with, along with, as well as. तो यही मेन सब्जेक्ट है, मेन सब्जेक्ट है तो हैज आना चाहिए। ये फालतू बकवास की चीजें दे रखी हैं आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। चलिए, Lenin was one of the greatest revolutionaries that has ever lived. देखो दैट जो है यहाँ पे रिलेट कर रहा है रिवोल्यूशनरीज को, याद है वन ऑफ के बाद नाउन प्रोनाउन तो प्लूरल आता है, बीच में अगर रिलेटिव प्रोनाउन आ जाए तो फिर वर्ब प्लूरल आती थी, याद करो। तो रिवोल्यूशनरीज को रिलेट कर रहा है दैट यहाँ पे, इसलिए हैव आया हुआ है। His friend and well wisher, याद करो एंड के साथ दो नाउन जुड़े और बस पहले वाले के पहले या तो आर्टिकल या पजेसिव एडजेक्टिव आ जाए, तो पजेसिव एडजेक्टिव एक के पहले आया हुआ है, मतलब जो फ्रेंड है वही वेल विशर है। His friend and well wisher is dead though he does not know about it. बिल्कुल सही है, इसमें मेरे ख्याल से नो एरर है, कोई गलती नहीं है। अगर यहाँ होता his friend and his well wisher तो आर होता, हाँ कि ना। चले चलिए, if I was a bird, गलती है, बहुत भयंकर गलती है, क्या होना चाहिए, if I were a bird होना चाहिए, I would fly. Unreal condition के लिए हम वर का यूज करते हैं, ठीक है। Everybody among the businessman, everybody और अमंग लिखा हुआ प्रेपोजिशन है, तो बेटा प्रेपोजिशन के बाद तो ऑब्जेक्टिव केस, ये सब्जेक्टिव है और ये सिंगुलर होता है, तो वॉज आना चाहिए। Everybody among the businessman was enjoying drinking, yes और no. Although these buildings are in need of repair, there, there आया देखो, तो देयर के आगे जो वर्ब आएगी उसके बाद वाले पे डिपेंड होता है। मच इंप्रूवमेंट लिखा हुआ है, मच मतलब अनकाउंटेबल है, इंप्रूवमेंट अनकाउंटेबल टर्म है, तो यहाँ पे हैज यूज करेंगे, there has been much improvement in their appearance. चलिए जी फटाफट सॉल्व कीजिए इन क्वेश्चंस को। We should not forget that we have a right to criticize, but at the same time each of us has to remember the duty also. Have either of the two candidates, अच्छा ये क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, इंटेरोगेटिव है, वही सेम चीज है। आइदर ऑफ के बाद noun pronoun plural verb singular आती है, यहाँ ना लिख के पहले लिख दी है क्योंकि क्वेश्चन मार्क आया हुआ है, लेकिन आएगी तो दादा singular he. Has either of the two candidates been selected for the post of branch manager in the Punjab National Bank, ठीक है। वन ऑफ के बाद भैया नाउन प्रोनाउन प्लूरल, ये रहा प्लूरल, ठीक है। वन ऑफ द डेवलपिंग और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज, तो वन ऑफ के बाद noun pronoun plural verb singular, तो यहाँ पे आर नहीं इज आना चाहिए, is not in the favour of launching. क्या ये क्वेश्चन आया हुआ पहले कहीं? अच्छा हाँ, क्लास में भी कराया था ये, मेरे को याद आ रहा है। चलो इनको फटाफट सॉल्व करेंगे। हाँ देखो भाई देखो, कर लिया भैया सॉल्व इनको? चलिए उम्मीद करता हूं कर लिया होगा। आ जाइए। The teachers face the same problems in their day-to-day lives as do an ordinary man. Teachers जो फेस करते हैं सेम प्रॉब्लम फेस करते हैं अपनी day to day to day life में जितना कोई ऑर्डिनरी मैन फेस करता है। तो ये इन्वर्जन में लिखा हुआ है कि पहले वर्ब है बाद में सब्जेक्ट लिखा हुआ है। सिंगुलर सब्जेक्ट है तो बस वर्ब सिंगुलर आएगी, डू नहीं डज आना चाहिए, है ना। जैसे हम बोलते हैं I have watched this film, तो मैं बोला सो हैव आई, है ना। आपने बोला I go to college daily, मैंने कहा सो डू आई, लेकिन अगर मैं ही बोलूंगा तो सो डज ही, है ना। तो ये इन्वर्जन बनाने के लिए कभी कभी यूज होते हैं कि टीचर्स फेस करते हैं same problems day to day life में और ऐसे ही ऑर्डिनरी मैन भी फेस करता है, है ना। जो ऑर्डिनरी मैन फेस करता है प्रॉब्लम वही सेम प्रॉब्लम टीचर्स फेस करते हैं। तो ऑर्डिनरी मैन सिंगुलर है, सिंगुलर है तो डू नहीं डज आएगा। अगर यहाँ एम ई एन होता और एन ना होता, ऑर्डिनरी मैन होता, तो फिर हम क्या लगाते, फिर डू सही लगाते, फिर कोई गलती नहीं थी, ठीक है जी, डज आएगा अभी। The idea of introducing genes to correct heritable and other disorders are, देखो मेन सब्जेक्ट ये प्रेपोजिशन से पहले वाला ही है, ये फालतू बकवास बीच में ऐड करते हैं ना, आपको कंफ्यूज करने के लिए करते हैं। आइडिया रिवोल्यूशनरी है, बाकी सारी चीजें तो प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट हैं, हाँ कि ना। 51 क्वेश्चन को देखेंगे। Whether you should get married now or whether you should remain single all your life are your personal problems. तो और लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ना बेसिकली पूरा का पूरा जो क्लोज है वो सब्जेक्ट बना हुआ है, ये पूरा का पूरा क्लोज। क्या क्या तुम्हें सिंगल रहना चाहिए, ये एक पर्सनल प्रॉब्लम है, ये are your personal problems. Whether you should get married now और whether you should remain single all your life is your personal problems. दो मिस्टेक है मेरे ख्याल से इसके अंदर। पहली बात तो आपको पता है कि और के बाद में इन सब्जेक्ट होता है, एंड होता तो दोनों तरफ को कंसिडर करके मानते, पता है ना, और लिखा है आइदर और नाइदर और, खाली और लिखा है तो बाद वाला होता है। यहाँ पे पूरा का पूरा क्लोज जो है वो सब्जेक्ट बना हुआ है, जो क्लोज सब्जेक्ट बनता तो हमेशा सिंगुलर होता है, तो इज लगाएंगे और आगे मेरे ख्याल से एस भी हटाएंगे, ठीक है, कि आपको शादी करनी चाहिए अभी या फिर आपको सिंगल रहना चाहिए, है ना, ये आपकी पर्सनल प्रॉब्लम है। तो एक तो इज होगा, उधर से प्रॉब्लम होगा, ध्यान रखिएगा, मतलब एरर फोर्थ वाले पार्ट में ही है। खैर अगले क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। पॉज कर लीजिए, फटाफट सॉल्व कीजिए इनको, हम्म फटाफट सॉल्व कीजिए। हम्म चलें तो there appears a number of faces. अब आप लोग देखिए कि देयर के बाद जो वर्ब आती है उसके बाद वाले पे डिपेंड होती है, हाँ कि ना। अब देखो इसके बाद लिखा हुआ a number of, number of के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल आता है, वर्ब सिंगुलर आती है, लेकिन इसकी वर्ब ये लिखी हुई, क्योंकि देयर के केस में यही होता है ना कि देयर के बाद वर्ब जो होती है उसके बाद वाले पे डिपेंड होती है। अब यहां तक देखेंगे तो a number of new faces in the, a number of के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल, वर्ब भी प्लूरल होती है ना, अपीयर होना चाहिए ना यहाँ पे।
समझ में आया ना? पक्की बात है। There appear a number of new face faces. Each of the students whom I have chosen to take part in the cultural programs to be performed in the city hall are up to the mark. नहीं, is up to the mark होगा भैया, कंफ्यूज कर दिया आपको। देखो कुछ बच्चे यहाँ हैज कर दिए होंगे, है ना, नहीं, ये हैव चूजन जो वर्ब है ये इस वाले सब्जेक्ट की है, आई की। ध्यान से देखो, ये इसकी है, ये सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन है। ये ईच ऑफ द स्टूडेंट्स में मेन सब्जेक्ट ईच है, इसका सब, इसकी वर्ब ये रही इज, कि each of the student, students में जो ईच है वो अप टू द मार्क है। वो बीच का पार्ट आपको फिर से कंफ्यूज करने के लिए दिया इतना बड़ा पार्ट, क्योंकि सब्जेक्ट यहाँ लिखा है वो वो दो किलोमीटर दूर लिख दी, हाँ कि ना। Those athletes who did not adhere to the rules of athletics was नहीं, वर आना चाहिए। देखो वही सेम चीज है, कंफ्यूज कर रहा है आपको। देखो those athletes who did not adhere, ये डिड भी इसके लिए आई हुई है, और आगे जो ये डिप्राइव ऑफ टेकिंग पार्ट लिखा हुआ है ना कि वंचित थे, वो पार्ट नहीं ले पाए चैंपियनशिप में। कौन वंचित थे, कौन पार्ट नहीं ले पाए? वही एथलीट्स जिन्होंने फॉलो नहीं किया था रूल्स को, जिन्होंने एथलेटिक्स के रूल्स को फॉलो नहीं किया था, वही एथलीट्स वंचित रहे पार्ट लेने से। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? क्लियर है? और अगर इस तरीके से करना तो आप हु और हुम वाले तरीके से भी कर सकते हो। ये वर्ब है तो इसका सब्जेक्ट ये है, ये सब्जेक्ट है तो इसी वर्ब पीछे वाली होगी, पीछे वाली में देखेंगे तो वॉज है तो यहाँ पे बेटा वर आना चाहिए क्योंकि एथलीट्स मेन सब्जेक्ट है, हाँ कि ना। बड़े प्यारे बच्चे, आ जाइए फटाफट सॉल्व कर लीजिए इन्हें। बस भयंकर गर्मी हो रही है अभी, एसी भी नहीं चल रहा है, मौसम एक तो ऐसा है क्या करे समझ में नहीं आता। पंखा चलाएं थोड़ा सा तो पंखा चुर-चुर करता है, है ना, मतलब कम धीमी स्पीड पे चलाएं तो चुर-चुर करता है, और अगर तेज चला दे तो फिर जो नाक होता है वो सुर-सुर करता है। <laughs> अभी मेरा भाई सुना रहा था सुबह सुबह। <laughs> खैर चलो आओ, जोक्स अपार्ट, मुद्दे की बात पे आते हैं। Either side of the river is आना चाहिए, आइदर के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल और वर्ब बेटा सिंगुलर आती है। Either side of the river is overgrown with plants, ठीक है। लॉट ऑफ मनी है भैया, लॉट ऑफ के बाद जैसा नाउन वैसी वर्ब तो नीड्स आना चाहिए। A lot of money needs to be spent on repair of the house. The television which you gave to her children work, देखो which relate कर रहा है टेलीविजन को, ठीक है। एक यू सब्जेक्ट है, एक वर्ब ये है, ये तो कोटा पूरा करके अपना, हाँ कि ना। इस वाले सब्जेक्ट का वर्ब कहाँ है? यही है ना, वर्क्स आएगा ना, या वर्कड आएगा। पास्ट में ले जाओ या प्रेजेंट में ले जाओ, कि टेलीविजन जो आपने दिया था उनके बच्चों को वो परफेक्टली या तो वर्क करता है या वो वर्क किया। तो मेरे ख्याल से वर्क करता है वो ज्यादा बेटर है। कुछ भी लगा सकते हैं, वर्क्स और वर्क कुछ लगा लीजिए। कुछ बच्चे पास्ट का सेंस देख के इसे वर्कड कर देते हैं, डजंट मेक एनी डिफरेंस। इसे प्रेजेंट में भी हम डाल सकते हैं, वो भी सेंस देगा ये, ठीक है।
लेकिन मिस्टेक तो थर्ड पार्ट में ही है, या तो वर्क्स या वर्कड करेंगे, ठीक है। चलें, चलो। Sarika and Rashmi usually give me many good advice whenever I get into trouble. तो बताओ जी, क्या सारिका एंड रश्मि दो नाउन आपके एंड से जुड़े हैं, तो आगे प्लूरल भी है, तो मैनी गुड एडवाइस कैसे होता है? Many pieces of good advice ये बोल सकते हैं हम, ठीक है, या मच गुड एडवाइस भी बोल सकते हैं, यस और नो। सारिका एंड रश्मि तो प्लूरल है, तो उसके लिए तो प्लूरल वर्ब सही है, लेकिन मैनी एडवाइस आपको पता है एडवाइस अनकाउंटेबल नाउन होता है, तो आप many pieces of good advice ऐसा लिखिए, many pieces of good advice, clear. चलिए, I met the chairman and the director, the chairman and the director, अब आया हुआ हु, तो ऑफ कोर्स रिलेट कर रहा है दोनों को ही ना, क्योंकि दोनों के पहले आर्टिकल है और एंड से जुड़े हुए हैं, तो दो अलग अलग है, अलग अलग है तो प्लूरल वर्ब आनी चाहिए। मैं मिला चेयरमैन से और डायरेक्टर से, जो कि क्लेम करते हैं टू बी राम्स फादर, <laughs> कि दोनों ही क्लेम कर रहे हैं कि वो फादर है या ये है। चलो कोई नहीं, खैर वर्ब सिंगुलर नहीं प्लूरल आएगी। One of his friend, one of के बाद noun pronoun plural verb singular, तो फ्रेंड्स आना चाहिए। One of his friends has been injured in a railway accident. चलिए जी, करिए फटाफट सॉल्व कीजिए ना सभी स्टूडेंट्स, करो करो, देखें जी कितना आप कर पाते हैं कितना नहीं कर पाते। आसान है क्वेश्चंस जी। क्या बना? The tallest of the three boys live next door to her. तीनों में से जो टॉलेस्ट था वो बगल वाले घर में रहता है। एक की बात हो रही है ना, तो एक की बात हो रही है तो लिव्स आना चाहिए ना। The tallest of the three boys lives next door to her, ठीक है। अगला क्या है? आइदर हर पेरेंट्स और her teachers are responsible for her success. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत क्रूशियल एरर रही है, देखिएगा। आइदर के साथ एक सब्जेक्ट हो और के साथ एक सब्जेक्ट हो, तो जो लास्ट वाला होता है नियरेस्ट वो मेन होता है, वर्ब उसके अकॉर्डिंग आती है, लेकिन बेटा प्रोनाउन भी उसके अकॉर्डिंग आता है। हर कैसे आएगा? देयर आएगा ना, टीचर्स है। Either her parents और her teachers are responsible for their success, yes और नो? क्योंकि मेन सब्जेक्ट यहाँ पे टीचर्स हुआ ना, है ना, पक्का ना। Either her parents, either her parents और her teachers are responsible for her success. सुनने में तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे हर ही सही रहेगा, सेंटेंस का स्ट्रक्चर थोड़ा सा इन्होंने टेढ़ा किया हुआ है, लिखने का तरीका थोड़ा सा गलत है ये जहां तक मुझे लगता है, लेकिन अगर हम सेंटेंस के अकॉर्डिंग जाएं, सेंटेंस के अकॉर्डिंग, ठीक है, आइदर के साथ एक सब्जेक्ट है और के साथ एक सब्जेक्ट है, तो यही मेन सब्जेक्ट हुआ, वर्ब इसके अकॉर्डिंग, तो आगे यहाँ पे देयर ही आना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है, पक्का। लेकिन बात वैसे एक लड़की की हो रही है, यहाँ पे हर होना चाहिए था अगर हम मीनिंग के अकॉर्डिंग जाएं तो। कुछ सेंटेंस में ही कुछ एरर है, इसको एक बार मार्क कर लीजिए, देख लेते हैं एक बार, चेक कर लेंगे कि क्या यही सेंटेंस था या कुछ और लिखा हुआ था, टाइपिंग मिस्टेक तो नहीं है, इसको रहने दीजिए, आ जाइए। बाकी अगर प्रोनाउन आता तो लास्ट वाले के अकॉर्डिंग ही आएगा, मतलब जो मेन सब्जेक्ट होता है। फोर्टी किलोमीटर्स है, Fix amount, fix distance, fix time, singular लेना चाहिए। 40 kilometres is a big distance for me and I am unable to walk on foot, ठीक है। आ जाइए अगले क्वेश्चंस पे देखते हैं, देखते हैं। Various consequences of the decision taken, various consequences, ये मेन सब्जेक्ट है क्योंकि ऑफ आ गया ना देखो, तब उसके बाद तो सारा आपको ऑब्जेक्ट दिखाई देगा जब तक वर्ब नहीं आती, तो वर आना चाहिए यहाँ पे क्योंकि वेरियस कॉन्सिक्वेंसेस प्लूरल हैं, पर not foreseen by the bureaucrats, ठीक है, नहीं देखे गए। The introduction of job oriented courses in the self financing colleges attract, of है देखो फिर से प्रेपोजिशन, तो यही सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो फिर वर्ब भी सिंगुलर होगी क्योंकि इंट्रोडक्शन ही अट्रैक्ट करता है मैनी स्टूडेंट्स को। किस चीज का इंट्रोडक्शन? जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज का सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेजेस में उनका इंट्रोडक्शन अट्रैक्ट करता है, तो सिंगुलर है, ठीक है। वही वाली बात हु को रिलेट कर रहा है, इट इज आई होना चाहिए, यहाँ पे मिसिंग है, कोई बात नहीं। देखो टाइपिंग मिस्टेक बीच में एक आधी आ रही है तो हो सकता है कहीं पे ऊपर नीचे हो, लेकिन चल जाएगा, वो हम देख लेंगे। इट इज आई, ये मेन सब्जेक्ट है तो it is I who am to blame for this bad situation. चलिए फटाफट कीजिए। Patience as well as perseverance, perseverance का मतलब डिटर्मिनेशन को बोलते हैं, कोई चीज को आप कितने दिनों तक लगातार करते हैं, ठीक है, कितनी आपके अंदर पेशेंस, परसिवरेंस वैसे मेरे ख्याल से डिटर्मिनेशन english में बोलते हैं, हिंदी में दृढ़ निश्चयता, दृढ़ निश्चयता है ना, दृढ़ निश्चय, सॉरी, यस और नो। जैसे आपके अंदर परसिवरेंस है तो मतलब आप उस चीज को, आपके साथ गलत चीज हो रही है डेली, आपके साथ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है, फिर भी आप उसे कंटिन्यू कर रहे हैं, डेली आ रहे हैं, डेली क्लास ले रहे हैं, मन नहीं कर रहा है, एक तो पेशेंस रख रहे हैं, साथ साथ परसिवरेंस भी है, उसे डेली कंटिन्यू कर रहे हैं, डिफिकल्टी आने के बावजूद भी उसे बोलते हैं परसिवरेंस। तो बात वो नहीं है, बात क्या है, बात एज वेल एज के पहले वाले की है, तो ये मेन सब्जेक्ट है, ये मेन सब्जेक्ट है, तो फिर आपको पता है इज आना चाहिए। Patience as well as perseverance is necessary for success, ठीक है। He is one of those writers, one of के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल और वर्ब फिर सिंग, हम्म, दूसरा टाइप है। वन ऑफ के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल, बीच में आया रिलेटिव जो कि रिलेट कर रहा है इसे, तो आगे हैज नहीं हैव आना चाहिए। He is one of those writers who have won acclaim the world over, ठीक है। The knowledge of at least two languages are required नहीं is required, of है ना, तो ये पहले मेन सब्जेक्ट होगा, knowledge is required to pass the examination. फटाफट सॉल्व करेंगे इन्हें। आइदर ऑफ द रोड्स, तो सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए ना। Either of the road leads to the park, ठीक है, either of the roads leads to the park आना चाहिए। The strain of all the difficulties and vexations and anxieties are more than, वेक्सेशन, इरिटेशन, गुस्से को, एंजाइटी तो आपको पता है, चिंताएं जो होती हैं। तो मेन सब्जेक्ट यहाँ पे स्ट्रेन है, क्योंकि ऑफ प्रेपोजिशन उसके बाद जब तक वर्ब नहीं आती तब तक तो ऑब्जेक्ट काउंट होगा। तो स्ट्रेन मेन सब्जेक्ट है तो इज आना चाहिए। The strain of all the difficulties and vexation and anxieties is more than he could bear, ज्यादा है जितना वो बर्दाश्त कर सकता है। Kamble is one of the players, देखो वन ऑफ के बाद noun pronoun plural who relate कर रहा है प्लेयर्स को, तो बेटा हैज नहीं हैव लगाना पड़ेगा। चले आगे, चलिए जी सॉल्व कीजिए फटाफट, निपटाइए इनको, देखें जरा कितना किसमें है दम। The introduction of tea and coffee and such other beverages have, फिर से वही कंफ्यूज कर, देखो एक ही सेम चीज है, ऑफ से पहले इंट्रोडक्शन मेन सब्जेक्ट है तो हैज आना चाहिए। Each of the students in the computer class has to type, ये तो सही लग रहा है कि ईच ऑफ के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल है, वर्ब सिंगुलर है, लेकिन आगे प्रोनाउन प्लूरल है। मैंने कहा था जो मेन सब्जेक्ट है तो प्रोनाउन भी उसी के अकॉर्डिंग आएगा। अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स में से ईच की बात हो रही है, वर्ब सिंगुलर है तो प्रोनाउन भी सिंगुलर, और नहीं पता तो ही हम प्रेफर करते थे हिज आना चाहिए, है ना। और वैसे भी जेंडर जब नहीं पता तो मैस्कुलिन प्रेफर करते थे ना, याद आ रहा है ना, और सिंगुलर है तो हिज आना चाहिए, हर तो आंसर था, देयर तो वैसे ही गलत है। Neither of the two children, अब वही सेम चीज देखो, दो में से नाइदर, ये बात हो रही है सिंगुलर है, हाँ कि ना, वर्ब पास्ट में आई हुई है सैड, तो यहाँ तो वर्ब को तुम सिंगुलर प्लूरल कर ही नहीं सकते, वो तो पास्ट में चलेगी। वर्ब की सेकंड फॉर्म चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, दोनों के साथ आती है, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आगे प्रोनाउन तो सिंगुलर आएगा ना, हिज होगा यहाँ पे। अब ये प्रोनाउन वाले एरर आ रहे हैं, वर्ब वाले तो ठीक थे कि दो में से नाइदर की बात हो रही है, वर्ब सिंगुलर चाहिए थी, लेकिन पास्ट में लिखा हुआ तो वहां सिंगुलर प्लूरल का कोई सिनेरियो नहीं है। लेकिन बेटा प्रोनाउन तो आपको करना पड़ेगा ना, प्रोनाउन भी तो सिंगुलर करोगे, उसे नहीं करोगे क्या, है ना। चलिए आइए देखिए, निपटाइए। Nine tenths of the pillar, देखो वन थर्ड टू थर्ड्स याद है, थ्री फोर्थ्स के बाद कैसा भी नाउन हो, वर्ब आपकी सिंगुलर, सॉरी जैसा नाउन वैसी वर्ब, कैसा भी नाउन नहीं, जैसा नाउन। अब यहाँ पे अगर प्लूरल होता तो फिर वर्ब प्लूरल करते हैं, हाँ याद आया मुझे, जैसा नाउन वैसी वर्ब, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जैसे वन थर्ड ऑफ स्टूडेंट्स था तो प्लूरल वर्ब आएगी, one third of the sugar था तो सिंगुलर वर्ब आएगी। ऐसे ही पिलर के नौवे दसवें भाग की बात हो रही है तो काउंट तो कर नहीं सकते, सिंगुलर है तो हैज आएगा। क्लियर। ही वॉक्स, वो ऐसे चलता है as if the earth belongs to him. ये कंडीशनल का क्वेश्चन आ गया, ये कंडीशनल वाली क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगा। यहाँ पे सेकंड फॉर्म आएगा क्योंकि अनरियल कंडीशन है कि ऐसे चलता है जैसे सारी दुनिया उसी की हो, उसकी दुनिया नहीं हो सकती, अनरियल है, अनरियल के लिए सेकंड फॉर्म आती है। कंडीशनल में हम पढ़ेंगे, मैंने पढ़ाया नहीं है तो हो सकता है आपको पता ना हो, जब पढ़ाएंगे तो पता लग जाएगा, है ना। अब आपके मन में सवाल आ रहा है क्या सर पढ़ाएंगे क्या, लेट्स सी, देखते हैं, टाइम लगता है तो डेफिनेटली पढ़ाएंगे। देखो कोशिश तो मेरी पूरी रहती है, ऐसी बात नहीं है, आपको पता है कि एफर्ट्स मैं डालता हूँ अपनी तरफ से, ठीक है, कोशिश करता हूँ कि सारे चैप्टर्स जो जो इम्पोर्टेंट है सारे पढ़ा दूँ, बस वक्त की थोड़ी सी घाट है क्योंकि सारी चीज़ें आप लोग जानते हैं मैनेज करनी है, सब कुछ देखना है, सारी चीज़ें देखनी है, तो टाइम लगता है। तो क्लासेस तो आ ही रही हैं, आप लोग कंटेंट देख ही रहे हैं, सारा कंटेंट है ना, तो आएंगी आगे क्लासेस, तो उम्मीद तो है पढ़ा देंगे। अब ये कब पढ़ाएंगे इसका कोई आइडिया नहीं है, लेकिन हाँ उम्मीद है, ठीक है। आगे वैसे मैं क्लासेस अभी कंटिन्यू करने की सोच रहा हूँ इफ एवरीथिंग गोज वेल, अगर सब कुछ सही चलता है तो यार देखो सीधी बात, एक बात की वही वाली बस वो बात की एक बात होती है कि आप सच बोल दो, क्योंकि जब आप एक झूठ बोलते हो तो फिर उसको छुपाने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं, मानते हैं इस बात को। तो अगर मैं सच कहूँ तो मैं जब मैंने यूट्यूब चैनल बनाया था मैं तब भी कोशिश कर मैंने तब भी कोशिश की थी, कौन ऐसा इंसान होगा कि कोई एफर्ट डाल रहा और बीच में रुक जाए, है ना। आलसी तो हम है नहीं, आलसी होते तो इतनी मेहनत करके यहाँ तक नहीं पहुंचे होते। तो मेहनत तो करते ही हैं टीचर्स वगैरह, सब मेहनत करते हैं, लेकिन क्या होता है कभी कभी ज़िंदगी में कुछ कुछ प्रॉब्लम जो हमने कभी एक्सपेक्ट नहीं की होती है, ऐसी प्रॉब्लम आपकी लाइफ में आ जाती है और आपको हर बार रोकने की कोशिश करती है वो किसी ना किसी तरीके से। तो मैंने भी जब से यूट्यूब चैनल दो तीन बार मैंने मतलब इसमें बीच में पोज लिया और वो ऐसी सिचुएशंस लाइफ में आ गई थी कि मैं मेरे हाथ ऐसे बंध गए थे कि मैं चाह के भी कुछ नहीं कर सकता था। समझ में बात आ रही है? तो जब अगर सब अच्छा चल रहा होता तो ऑफ कोर्स मैं क्लासेस कंटिन्यू ही करता, क्योंकि कंटेंट अपलोड करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं कभी नहीं सोचता कि मेरा कंटेंट बाहर चला जाएगा तो मैं क्या पढ़ाऊंगा पेड में, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अपने पास बहुत कंटेंट है, बहुत अपडेट मैंने किया है और एक ही कोर्स के मेरे पास मतलब दस दस तरीके हैं पढ़ाने के। एक ही कोर्स को जो आपको पढ़ा दिया अगली बार मैं उसे अलग तरीके से ही पढ़ा सकता हूँ। इतनी मेहनत हमने की हुई है कंटेंट के ऊपर, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी है तो कुछ भी नहीं है, अभी आगे चल के मैं आपको कराऊंगा तो बथेरा कंटेंट है, क्योंकि कंटेंट के ऊपर मेहनत की है। तो मैं कभी ऐसा नहीं सोचता कि कंटेंट मेरा बाहर चला जाएगा तो मैं लुट गया, मेरा सब कुछ यही था, बर्बाद हो गया ये वो। अरे यार पढ़ लेंगे बच्चे, देखो बढ़िया कंटेंट आपको पढ़ा दिया। बात वो नहीं थी, बात मैं वही बताना चाह रहा था कि मेरी अंदर से इंटेंशन है अपलोड करने की, चीज़ें पढ़ाने की, लेकिन कभी-कभी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस साथ नहीं देती जहाँ पे आप चाह के भी कुछ नहीं कर पाते हैं। तो बस वही मेरे साथ हुआ दो तीन बार। तो अब अगर अभी भी सिचुएशन, पहली बात तो सब अच्छा हो, है ना, सब बढ़िया, आप लोगों का प्यार, आप लोगों की दुआएं हैं तो, और हमारी मेहनत है, ऊपर वाले की रहमत है, सब अच्छा हो। लेकिन अगर फिर भी इनकेस कुछ होता है तो प्रॉब्लम देखो पढ़ाने में हो ही जाती है, फिर बंदा वहीं फोकस करता है जो उसकी क्लासेस हैं, जहाँ वो पेड क्लासेस है, जहाँ से उसकी इनकम आ रही है, है ना। <clears throat> लेकिन if everything goes well I will continue all the classes definitely, ठीक है। और बढ़िया कंटेंट पढ़ाने वाला हूँ, नो डाउट, एक नंबर का ए वन कंटेंट, ठीक है। खैर बातें नहीं करते, क्वेश्चन कर लेते हैं ना। चलिए फिर क्या होगा सर, बातें बातें ही करते हो, पढ़ाते कुछ हो नहीं, कहने कहने को आप ऐसे नहीं है यार, ठीक है। आओ कहाँ थे हम, हाँ ये मैं कंडीशनल की बात कर रहा था, कहाँ से कहाँ पहुंच गई, क्या कंडीशन रख दी मैंने आपके आगे। 78 पे ग्रेट मैनी, ग्रेट मैनी के बाद जैसा ना मैनी लिखा हो, गुड मैनी लिखा हो, ग्रेट मैनी लिखा हो, इसके बाद हमेशा नाउन प्रोनाउन प्लूरल आता है और वर्ब भी प्लूरल आती है। Great many students have been declared successful. ठीक है, चलो जी सॉल्व करो इनको। Do you know, do you know that it was I who have, अब देखो आई को रिलेट कर रहा है तो आगे हैव आना चाहिए, हाँ कि ना। Do you know that it was I who have done this piece of beautiful work, do you know that it was I who have done. ठीक है, अब आप ये मत सोचना क्वेश्चन मार्क आया तो हु के लिए है, question mark do you know के लिए आया है, है ना। डू you know मैं कितना तेनू प्यार करता। चलो तो डू you know के लिए क्वेश्चन मार्क आया, हु रिलेट कर रहा है बेटा आई को, इसलिए हमने यहाँ पे लगाया हैव, ध्यान रखिएगा। चले अरेबियन नाइट्स भैया किताब का नाम है, तो किताब का नाम है तो भैया सिंगुलर होगा, सिंगुलर होगा तो हम लगाएंगे यहाँ इज। प्राइम मिनिस्टर है अलोंग विद लिखा है तो यही मेन सब्जेक्ट होगा, बाद वाला तो कतई ही नहीं हो सकता है, तो हम लगाएंगे यहाँ पे has. Prime minister has been welcome by the chief minister at a formal ceremony. चलिए आज ये उड़ाइए इनको, फटाफट उड़ा दीजिए। वन ऑफ के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल आता है। He is one of the tallest boys आना चाहिए, ना कि बॉय, और आगे वर्ब नहीं है तो फिर इसको तो प्लूरल करना ही पड़ेगा ना। वन ऑफ के बाद noun pronoun plural. Our success और our failure और लिखा है ना तो ये मेन सब्जेक्ट है, तो फिर डिपेंड्स होना चाहिए, सिंगुलर होएगा ना, हाँ कि ना। वन ऑफ के बाद नाउन प्रोनाउन प्लूरल वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर आती है, तो हैज होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? डेफिनेटली होना चाहिए। चलिए फटाफट पोज कीजिए, करिए करिए। ड्रिंकिंग एंड ड्राइविंग बताओ भैया, आर होगा या अ होगा? एक मेजर कॉज बोला है आगे देखो, है ना, तो ये पेयर में है, drinking and driving, drink and driving एक साथ होती है ना, तभी तो एक्सीडेंट होता है। पेयर में तो इज आना चाहिए। Everyone someone no one singular होते हैं तो ये भी इज आना चाहिए। I read a great deal of books, a great deal, ओहो याद आया बिल्कुल, a great deal of, the amount of, a good deal of, ये अनकाउंटेबल के लिए आते थे, लेकिन ये तो काउंटेबल है, तो अ नंबर ऑफ बुक्स याद आया, पढ़ाया था डिटेल में। I read a number of books, I read a number of books. ठीक है, चलो करो इन्हें। Flowers that are just picked begins to rot in 15 seconds, तो दैट रिलेट कर रहा है फ्लावर्स को, तो ये वाली वर्ब भी इसके लिए आई हुई है फ्लावर्स के लिए, और आगे वाली भी तो इसके लिए आई हुई है ना फ्लावर्स के लिए। कैसे? फ्लावर्स जिनको पिक किया गया है ना, वो शुरू हो गए सड़ना 15 सेकंड्स में। क्या शुरू हो गए सड़ना? फ्लावर्स की तो बात हो रही है, बस फ्लावर शब्द को कॉमन निकाला हुआ है। दो वर्ब का एक ही सब्जेक्ट है, एक सब्जेक्ट का मतलब एक ही नहीं है, दो अलग अलग ही है, बस कॉमन निकाला हुआ है। आर जस्ट पिक्ड का भी फ्लावर्स है, बिगिन का भी फ्लावर्स है, तो दोनों का सेम होने के कारण अलग निकाल लिया, कॉमन निकाल लिया। कभी आप सोचोगे दो वर्ब का एक सब्जेक्ट कैसे हो सकता है, दो वर्ब का एक सब्जेक्ट तभी हो सकता है जब दोनों का एक ही सब्जेक्ट कॉमन हो, तो दोनों को अलग अलग लिखने का फिर बेनिफिट नहीं है ना सब्जेक्ट को, इसलिए कॉमन निकाल लेते हैं। तो दो वर्ब है तो दो ही सब्जेक्ट हैं, फ्लावर्स ही दो बार सब्जेक्ट बना हुआ है, बस कॉमन निकाल लिया इसलिए एक बार लिखा हुआ है। वो लिखने का स्ट्रक्चर है। According to some estimates there are seven thousand types of plants, है ना, सात हजार के बाद प्लूरल, जैसे सेवन थाउजेंड रुपी होगा या रुपीज होगा, रुपीज होगा ना, क्योंकि हम मॉडिफाई थोड़ी कर रहा है। जब याद करो नोट के कॉन्टेक्स्ट में होता था टेन रुपी नोट, याद आ रहा है, तब टेन रुपीज नहीं होता था, और अगर नोट ना हो तो खाली टेन रुपीज होता था। जैसे सिंपल सी बात है, मैंने कहा अ टेन रुपी नोट, सही है, क्योंकि नोट की विशेषता बता रहा है टेन रुपी, लेकिन नोट ना हो खाली बोले टेन रुपी तो ये गलत है, टेन रुपीज होता है। यस और नो, टेन रुपीज होता है ना। ऐसे ही सात हजार रुपी या रुपीज, रुपीज होगा, क्योंकि मॉडिफाई नहीं कर रहा किसी चीज को। तो ऐसे ही सात हजार टाइप या टाइप्स, टाइप्स होगा। Simple simple. Everyone must sign his आना चाहिए इनके लिए, सब सिंगुलर हैं। मॉडल वर्ब है तो मॉडल वर्ब के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म साइन तो ठीक है, लेकिन आगे तो हिज आना चाहिए। आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए बताओ भाई, बताओ इनको बताओ। Many a man have realized that real happiness, many a man, many के बाद आर्टिकल सिंगुलर तो फिर सिंगुलर आनी चाहिए। A technical view of new gadgets sometimes differ नहीं, differs आएगा, क्योंकि ऑफ के पहले मेन सब्जेक्ट है ना, तो सिंगुलर है इसलिए differs. As a person who believes that honesty is the best policy, I feel that polit-, politics is, politics के पहले दा नहीं है, ना ही पॉजेसिव एडजेक्टिव है, तो ये सिंगुलर काउंट होते हैं, दिखते प्लूरल होते हैं सिंगुलर, तो politics is not my cup of tea. The politics होता तो प्लूरल होता। करो भैया इनको सॉल्व करो। The company have thousands of customers happy with its service. Company collective है, कलेक्टिव है तो हैज आना चाहिए। In India working women, working women lead, women है ना सिंगुलर है तो leads, working women leads a life of dual responsibilities. If no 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 no, क्या करेंगे? मेरे ख्याल से अब यहाँ पे ई करेंगे। क्यों करेंगे ई? देखो वैसे सिंगुलर था, सिंगुलर वर्ब करना चाहिए था, लेकिन हम वर्ब को देख के अब सब्जेक्ट को प्लूरल कर रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं? करते तो नहीं है आगे, क्योंकि दो दे लिखा हुआ है। ध्यान से देखो, इन इंडिया जो वर्किंग वुमेन है वो लीड करती है लाइफ ऑफ ड्यूल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, मतलब दो दो जिम्मेदारियां हैं। अगर वो शादीशुदा है और उनकी फैमिली है तो उनकी दो दो जिम्मेदारियां होती हैं। ये दे किसके लिए? वुमेन के लिए तो आया होगा ना, इसलिए यहाँ पे इसको प्लूरल करना यहाँ पे लाजमी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अदरवाइज अगर इतना लिखा होता इतना, तो फिर लीड को लीड्स करते। क्लियर। द पुलिस, पुलिस तो अपने आप में प्लूरल टर्म होती है, पुलिस हो गया, पीपल हो गया, कैटल, कैवलरी, जेंट्री, पीजेंट्री आप लोग जानते हैं। लॉट ऑफ मनी अनकाउंटेबल है, तो जैसा नाउन वैसी verb, lot of money was spent. My brother in law who lives in Mumbai, तो ब्रदर इन लॉ हैं जो मुंबई में रहते हैं, हैज कम टू स्टे, वही आए हुए हैं रहने के लिए, क्योंकि ब्रदर इन लॉ वही, देखो दोनों का मेन सब्जेक्ट कॉमन है, वही मुंबई में रहता है और वही रहने के लिए आया हुआ है, है ना, जो मुंबई में रहता है वो अभी हमारे साथ रहने के लिए आया हुआ है। तो इस वाली वर्ब का भी यही है और इसका भी यही है, कॉमन निकाला हुआ है, तो इसलिए सिंगुलर आना चाहिए। हिज पेरेंट्स है तो do not approve of his business आना चाहिए, हाँ कि ना। चलिए जी फटाफट सॉल्व कर लीजिए, लास्ट स्लाइड है हमारी, इसके बाद फिर हम क्लास को वाइंड अप करते हैं। The whole block of flats, flats के होल ब्लॉक की बात हो रही है, इंक्लूडिंग टू शॉप्स, वर नहीं वॉज आना चाहिए क्योंकि मेन सब्जेक्ट होल ब्लॉक है, ऑफ के बाद तो ऑब्जेक्ट आया ना, जब तक वर्ब नहीं आई तो यही सिंगुलर है, तो आगे भी सिंगुलर आना चाहिए, होल ब्लॉक डिस्ट्रॉय हुआ है। मैनी के बाद आर्टिकल सिंगुलर नाउन, तो भैया सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक मेल और है, और है तो भैया ये मेन सब्जेक्ट है, वही सेम चीज है, इज आना चाहिए। अब मुझे बताओ क्या बनी आपकी रिपोर्ट? चंगी है रिपोर्ट, बढ़िया है, ओके है, सब अच्छा है ना, चीजें समझ में आ रही हैं? उम्मीद करता हूँ समझ में आ रही होंगी, और यह भी उम्मीद करता हूँ कि बीच में मैंने ज़्यादा बातें नहीं की होंगी। कभी-कभी क्या होता है कि इंसान के कुछ-कुछ इमोशंस होते हैं तो वो इंसान शेयर कर देता है। देखो फैमिली के बाद आप लोग ही हैं जिनके साथ हम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, है ना, क्योंकि एक तो फैमिली है जिनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड होता है, उसके बाद हमारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनके साथ हम ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, तो आप भी एक फैमिली ही हैं हमारे, ठीक है। तो आप क्या होता है जो जिसको आप अपनी फैमिली का पार्ट मानते हैं ना, तो बहुत बार ऐसा होता है कि जब आप किसी को अपना मानते हैं तो वो जो दिल के कुछ इमोशंस होते हैं वो निकल आते हैं, ठीक है। इंसान को आ, वो रहता है कि अपने ही है, ये क्या आपको जज करेंगे और क्या ही जज करेंगे स्टूडेंट्स एक टीचर को। ऑनलाइन इमेज क्या एक बना सकते हैं एक टीचर की, असलियत थोड़ी जान सकते हैं कि वो उस टीचर की क्या व्यक्तित्व है, क्या उसका व्यवहार है, किस तरीके का वो इंसान है। वो तो मैं जैसी इमेज दिखाना चाहूँगा ऑनलाइन आपको वैसी दिखेगी। मैं बहुत कूल बन के रहूँगा तो आपको कूल लगूंगा, बहुत स्ट्रिक्ट बन के रहूँगा तो स्ट्रिक्ट लगूंगा।
हाँ, हंसी मजाक करता रहूँगा तो आपको ऐसा ही थोड़ा सा सरकास्टिक या कॉमेडियन सा लगूंगा, हाँ कि ना। तो इंसान जैसी इमेज बनाता है सामने वाले को वैसा ही दिखता है। तो जज तो क्या है यार, सामने वाला क्या ही किसी की पर्सनैलिटी को जज कर लेगा। लेकिन स्टिल तो मैं आप लोगों को मानता हूँ कि हाँ भाई ये अपना ही पार्ट है एक, है ना। और आप लोग हमारे अन्नदाता हैं, तो अन्नदाता तो घर वालों से भी ऊपर होते हैं, क्योंकि आप, आपकी वजह से हमारे घर की रोटी चलती है, है ना। स्टूडेंट्स ही सब कुछ है, स्टूडेंट्स ना हो तो टीचर्स फिर है ही नहीं कुछ भी, बिल्कुल भी। तो इसलिए किसी भी तरीके की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कभी ऐसे दिल के अरमान आ जाए तो थोड़ा सा भाई सुन लिया करो, क्या दिक्कत है। हम इतनी बच्चों की सुनते हैं, इतनी इतनी समस्याएं लेके बच्चे आते हैं, डेली इतने इतने मैसेजेस करते हैं, सर ये प्रॉब्लम, सर वो प्रॉब्लम। तो बस आप अपने हैं तो इसलिए शेयर कर लेते हैं कभी कभी, और कहाँ जाएंगे भैया, आपसे शेयर नहीं करेंगे किससे करेंगे, है ना। तो खैर फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट सेशन के अंदर। उम्मीद करता हूँ क्लासेस आपको बेनिफिशियल लग रही होंगी और आपको अच्छा लग रहा होगा कंटेंट। बिल्कुल कोई दिक्कत किसी भी तरीके की कोई आती है तो कमेंट सेक्शन में बताएं, आने वाली क्लासेस में उसे टैकल करने की कोशिश करेंगे। और इफ एवरीथिंग गोज वेल, जैसा कि मैंने कहा, ज़बरदस्त कंटेंट आएगा, क्लासेस बहुत ज़बरदस्त चलने वाली है। आप लोग अपना सपोर्ट और प्यार बनाए रखें, बढ़िया करेंगे, है ना। और आप लोग एक अच्छी सरकारी नौकरी लेंगे, ऐसा मतलब मेरी अंदर से उम्मीद है, और मैं ऐसी दुआ भी करता हूँ, कामना भी करता हूँ। और सरकारी नौकरी कल को ज़िंदगी में नहीं लगेगी, पहली बात तो लगे जिस गोल को आप चेज कर रहे हैं इन केस, क्योंकि पॉसिबिलिटी हर चीज़ की है, लाइफ में कोई भी चीज़ सर्टेन नहीं है, अनसर्टेनिटी भरी हुई है, पॉसिबिलिटी किसी भी चीज़ की है। इन केस लाइफ में अगर एक परसेंट गवर्नमेंट जॉब नहीं भी लगती तो आपके पास english की नॉलेज है। मतलब मैंने आपकी लाइफ में, मैं बहुत प्राउड फील करता हूँ कि मैंने ऐसा कॉन्ट्रीब्यूशन कर दिया है जो आपकी ज़िंदगी के मरते दम तक आपके साथ रहेगा। लैंग्वेज बहुत खूबसूरत चीज़ है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आया होगा लैंग्वेज को लेके। और इसी के साथ फिर पॉजिटिव नोट पे क्लास की एंड करते हैं, मिलेंगे अगले चैप्टर में प्रेपोजिशन के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार, धन्यवाद।